नमस्कार दोस्तों, Insurance Technical पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। यहां आपको मिलती है सिर्फ और सिर्फ insurance की जानकारी insurance प्रोफेशनल के द्वारा, वह भी बिल्कुल आसान भाषा में। आज हम बात करने वाले हैं LIC के थ्री बेस्ट चिल्ड्रन प्लान के बारे में। यदि आप अपने बच्चे की फ्यूचर प्लानिंग के लिए LIC की पॉलिसी लेने का प्लान कर रहे हैं और आपको डिसीजन लेने में कंफ्यूजन हो रही है, कौन सी पॉलिसी लें यह आप डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं, तो बने रहिए इस वीडियो के अंत तक हमारे साथ। आपको अपने बच्चे के लिए सही insurance पॉलिसी का चुनाव करने में मदद जरूर मिलेगी। आगे बढ़ने से पहले आप जान लीजिए, ये तीनों पॉलिसी अपने आप में बेस्ट है। आपके लिए क्या बेस्ट है यह आपकी सोच और प्लानिंग पर निर्भर करता है। इस वीडियो में मैं पॉलिसी के स्ट्रक्चर और इसके बेनिफिट से जुड़े महत्वपूर्ण तथ्यों की जानकारी दूंगा। आपको जो भी पॉलिसी पसंद आए उस पॉलिसी की डिटेल वीडियो जरूर देखें, उसके बाद ही अपना डिसीजन लें। तो चलिए शुरू करते हैं। पहली पॉलिसी है चाइल्ड मनी बैक प्लान, जिसका टेबल नंबर है 932। यह एक मनी बैक पॉलिसी है। इस पॉलिसी के अंतर्गत तीन बार मनी बैक मिलता है। पहला, जब बच्चे की एज 18 इयर्स होती है तो सम इंश्योर्ड का 20% मिलता है। दूसरा, जब बच्चे की एज 20 इयर्स होती है तो सम इंश्योर्ड का 20% मिलता है। तीसरा, जब बच्चे की एज 22 इयर्स होती है तो सम इंश्योर्ड का 20% मिलता है। जब बच्चे की एज 25 इयर्स पूरी हो जाती है तो इस पॉलिसी की मैच्योरिटी हो जाती है और सम इंश्योर्ड का 40% और साथ में बोनस का भुगतान होता है। इस पॉलिसी के अंतर्गत डेफरमेंट ऑफ सर्वाइवल बेनिफिट की भी सुविधा है, जिसके तहत बच्चे की एज 18 इयर्स, 20 इयर्स और 22 इयर्स होने पर जो मनी बैक मिलता है, यदि आपको उस समय नहीं चाहिए तो उसे आप पॉलिसी पीरियड के दौरान बाद में कभी भी ले सकते हैं या फिर मैच्योरिटी के टाइम पर इसका भुगतान हो जाएगा और इसका भुगतान LIC इंटरेस्ट के साथ करेगी। यदि आपके बच्चे की उम्र जीरो ईयर्स से लेकर 12 इयर्स तक है तो आप इस पॉलिसी को ले सकते हैं। इस पॉलिसी के अंतर्गत जितना पॉलिसी पीरियड होगा उतने पीरियड तक आपको प्रीमियम का भुगतान करना होगा। यदि आप इस पॉलिसी को लेते हैं तो प्रीमियम वेवर राइडर जरूर लें, ताकि प्रीमियम भरने वाले अभिभावक के साथ कोई अनहोनी हो जाती है और वो अपने परिवार के बीच नहीं रहते तो इस पॉलिसी के अंतर्गत फ्यूचर के सारे प्रीमियम माफ हो जाए और समय पर पॉलिसी के बेनिफिट का भुगतान भी हो जाए। यदि 30 इयर्स का अभिभावक अपने एक साल के बच्चे के लिए यह पॉलिसी 10 लाख के सम इंश्योर्ड की लेते हैं और साथ में प्रीमियम वेवर राइडर भी लेते हैं तो उन्हें हर महीने तीन हजार सात सौ अठारह रुपए प्लस जीएसटी का भुगतान करना होगा। अदर मोड का प्रीमियम भी आप यहां देख सकते हैं। यह फर्स्ट ईयर का प्रीमियम है और यह फर्स्ट ईयर के बाद का प्रीमियम है। बच्चे की उम्र 18 वर्ष, 20 वर्ष और 22 वर्ष होगी तो दो-दो लाख का मनी बैक मिलेगा। जब बच्चे की उम्र 25 वर्ष पूरी हो जाएगी तो लगभग अठारह लाख तीस हजार की मैच्योरिटी भी मिल जाएगी। यह जो कैलकुलेशन है वह LIC द्वारा डिक्लेयर किए गए वर्तमान बोनस रेट के आधार पर है। आपकी पॉलिसी के अंतर्गत जितना बोनस का रेट LIC हर साल डिक्लेयर करेगी, उसी के अनुसार बोनस का भुगतान होगा। अतः आपकी मेच्योरिटी इससे कम या ज्यादा की भी हो सकती है। तो टोटल प्रीमियम का भुगतान होगा लगभग दस लाख इकहत्तर हजार रुपए और टोटल बेनिफिट का भुगतान होगा लगभग चौबीस लाख तीस हजार रुपए। पूरी जानकारी के लिए आप मेरे चाइल्ड मनी बैक प्लान 932 की वीडियो जरूर देखें। जो अगली पॉलिसी है Jeevan Tarun टेबल नंबर 934, यह भी एक मनी बैक पॉलिसी है जिसके अंतर्गत 5 बार मनी बैक मिलता है। मनी बैक बच्चे की एज 20 इयर्स पूरे होने पर मिलना शुरू होता है और यह हर साल बच्चे की उम्र 24 इयर्स पूरे होने तक मिलता है और जब बच्चे की एज 25 इयर्स पूरी हो जाती है तो पॉलिसी की मैच्योरिटी हो जाती है। आपको मनी बैक सम इंश्योर्ड का कितना परसेंट चाहिए इसका चुनाव करना होता है। आपको हर साल मनी बैक सम इंश्योर्ड का 5% चाहिए, 10% चाहिए, 15% चाहिए या मनी बैक नहीं चाहिए, इसका चुनाव आपको पॉलिसी लेते समय करना होता है। आपके चुने गए ऑप्शन के अनुसार 20 साल से 24 साल तक मनी बैक का भुगतान होता है और जब बच्चे की एज 25 वर्ष पूरी हो जाती है तो बचा हुआ सम इंश्योर्ड और बोनस के साथ मैच्योरिटी का भुगतान हो जाता है। बच्चे की हायर एजुकेशन को प्लान करने के लिए यह एक बहुत ही अच्छी पॉलिसी है। यदि बच्चे की एज 0 इयर्स से लेकर 12 इयर्स तक है तो आप इस पॉलिसी को ले सकते हैं। इस पॉलिसी के अंतर्गत जितना पॉलिसी पीरियड होगा उससे 5 इयर्स कम तक प्रीमियम का भुगतान करना होगा। यदि आप इस पॉलिसी को लेते हैं तो प्रीमियम वेवर राइडर जरूर लें ताकि प्रीमियम भरने वाले अभिभावक के साथ अनहोनी हो जाती है तो फ्यूचर के सारे प्रीमियम माफ हो जाएं। यदि 30 इयर्स का अभिभावक अपने 1 ईयर के बच्चे के लिए यह पॉलिसी 10 लाख के सम इंश्योर्ड के साथ लेते हैं और 15% मनी बैक वाले ऑप्शन का चुनाव करते हैं और साथ में प्रीमियम वेवर राइडर भी लेते हैं तो उन्हें हर महीने चार हजार पचास रुपए प्लस जीएसटी का भुगतान करना होगा। बाकी मोड का प्रीमियम भी आप यहां देख सकते हैं। यह फर्स्ट ईयर का प्रीमियम है और यह फर्स्ट ईयर के बाद का प्रीमियम है। बच्चे को 20 वर्ष से 24 वर्ष की उम्र तक एक लाख पचास हजार का मनी बैक हर साल मिलेगा और बच्चे की उम्र जब 25 वर्ष पूरी हो जाएगी तो लगभग सोलह लाख अस्सी हजार की मैच्योरिटी मिल जाएगी। ये जो कैलकुलेशन है वह भी LIC द्वारा डिक्लेयर किए गए वर्तमान बोनस रेट के आधार पर है। तो इस पॉलिसी के अंतर्गत टोटल प्रीमियम का भुगतान होगा लगभग नौ लाख पच्चीस हजार रुपए और टोटल बेनिफिट का भुगतान होगा लगभग चौबीस लाख तीस हजार रुपए। पूरी जानकारी के लिए आप मेरे Jeevan Tarun टेबल नंबर 934 की वीडियो जरूर देखें। जो अगली पॉलिसी है जीवन लक्ष्य टेबल नंबर 933, यह पॉलिसी LIC की सबसे ज्यादा बिकने वाली पॉलिसियों में से एक है। यह पॉलिसी कन्यादान पॉलिसी के नाम से भी जानी जाती है और इसके दो पॉलिसी का कॉम्बिनेशन जीवन साथी पॉलिसी के नाम से भी जानी जाती है। इस पॉलिसी को आप अपने नाम पर लेकर बच्चे को नॉमिनी में रख सकते हैं। अपनी जरूरत और बच्चे की एज के अनुसार 13 इयर्स से लेकर 25 इयर्स तक का पॉलिसी पीरियड सिलेक्ट कर सकते हैं। मतलब आपको बच्चे की किस एज पर मैच्योरिटी चाहिए उसके अनुसार पॉलिसी पीरियड का चुनाव कर सकते हैं। आप जितने साल की पॉलिसी लेंगे उससे तीन साल कम तक आपको प्रीमियम का भुगतान करना होगा। यहां मैं आपको सलाह दूंगा कि पॉलिसी को कम से कम पंद्रह साल का लें ताकि फाइनल एडिशनल बोनस का भी भुगतान हो जाए। इस पॉलिसी के अंतर्गत वेवर ऑफ प्रीमियम की इनबिल्ट कवरेज है और इसकी जो सबसे खास बात है, यदि बीमा धारक के साथ अनहोनी हो जाती है और वो अपने परिवार के बीच नहीं रहते तो नॉमिनी को हर साल सम इंश्योर्ड का दस प्रतिशत का भुगतान होता है और साथ ही साथ फ्यूचर के सारे प्रीमियम भी माफ हो जाते हैं। और मैच्योरिटी के टाइम पर सम इंश्योर्ड का एक सौ दस प्रतिशत और साथ में बोनस के साथ मैच्योरिटी का भुगतान होता है। मतलब यदि आप अपने बच्चे की शिक्षा, शादी या कोई भी फिनेंशियल गोल आप रहें या ना रहें हासिल करना चाहते हैं और साथ में अपने पीछे अपने परिवार को रेगुलर इनकम प्रदान करना चाहते हैं तो यह जीवन लक्ष्य पॉलिसी आपके लिए है। यदि थर्टी इयर्स का अभिभावक अपने एक साल के बच्चे को ध्यान में रखते हुए यह पॉलिसी दस लाख के सम इंश्योर्ड की लेते हैं और पॉलिसी पीरियड के रूप में चौबीस वर्ष का चुनाव करते हैं ताकि बच्चे की एज जब पच्चीस वर्ष पूरी हो तो मैच्योरिटी मिल जाए, तो उन्हें हर महीने तीन हजार छह सौ छियालीस रुपए प्लस जीएसटी का भुगतान करना होगा। इस पॉलिसी के अंतर्गत उन्हें इक्कीस वर्ष तक प्रीमियम का भुगतान करना होगा। बाकी मोड का प्रीमियम भी आप यहां देख सकते हैं। यह फर्स्ट ईयर का प्रीमियम है और यह फर्स्ट ईयर के बाद का प्रीमियम है। जब बच्चे की एज पच्चीस वर्ष पूरी हो जाएगी तो लगभग चौबीस लाख चौवन हजार की मैच्योरिटी मिल जाएगी। यदि अभिभावक के साथ अनहोनी हो जाती है तो हर साल एक लाख का भुगतान होगा और साथ ही साथ फ्यूचर के सारे प्रीमियम भी माफ हो जाएंगे और लगभग पच्चीस लाख चौवन हजार की मैच्योरिटी का भी भुगतान होगा। यह जो कैलकुलेशन है वह भी LIC द्वारा डिक्लेयर किए गए वर्तमान बोनस के रेट के आधार पर है। तो टोटल प्रीमियम का भुगतान होगा लगभग नौ लाख बीस हजार रुपए और टोटल बेनिफिट का भुगतान हुआ लगभग चौबीस लाख चौवन हजार रुपए। पूरी जानकारी के लिए आप मेरे जीवन लक्ष्य टेबल नंबर नौ सौ तैंतीस की वीडियो जरूर देखें। यदि आप एक बार में ही प्रीमियम का भुगतान करके अपने बच्चे की फ्यूचर की प्लानिंग करना चाहते हैं तो आप single premium endowment plan table number नौ सौ सत्रह की पॉलिसी ले सकते हैं। इस पॉलिसी के अंतर्गत आप अपनी जरूरत और प्लानिंग के अनुसार दस वर्ष से लेकर पच्चीस वर्ष तक के पॉलिसी पीरियड का चुनाव कर सकते हैं। इसमें आप पचास हजार के सिंगल प्रीमियम से लेकर जितना चाहें उतना पैसा लगा सकते हैं। इस पॉलिसी की सबसे खास बात यह है कि इसे यदि आप लॉन्ग टर्म के लिए लेते हैं तो इसमें FD से अच्छा रिटर्न मिलता है और साथ में insurance की कवरेज भी, जो कि FD में नहीं मिलती। इस पॉलिसी को LIC की FD पॉलिसी भी कहा जाता है। यह पॉलिसी किसी अपनों को गिफ्ट करने के लिए तो बहुत ही अच्छी पॉलिसी है। इस पॉलिसी के डिटेल वीडियो में मैंने इसे FD से कंपेयर करके भी दिखाया है, उस वीडियो को जरूर देखें।
सभी पॉलिसी की डिटेल वीडियो के लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी है। आपको कौन सी पॉलिसी अच्छी लगी प्लीज कमेंट करके जरूर बताएं और insurance को आसान भाषा में समझने के लिए इस channel को जरूर सब्सक्राइब करें। यदि आपके पास कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में लिखें और अंत में अपना कीमती समय निकालकर इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।